बात 1980 में शुरू हुई धानों का अग्रिटेक की 4,700 करोड रुपे के मार्केट के अफवाली धानों का अग्रिटेक अग्रोकेमिकल्स बनाती है कम्टी के पास herbicides, insecticides, fungicides, plant growth regulator, biostimulants सहित 321 से जादा registrations है आज कम्टी के management से हम जो मौझूदा demand trend है उसको समझेंगे केपेक्स plan कैसा है, pricing outlook कैसा है, विस्तार योजनाओ पर हम focus करेंगे growth outlook भी जानेंगे जादा बाचीत के लिए आईए जोडते हैं कम्टी के VC और MD, MK धानुका सर को Mr. धानुका सर, good afternoon, बहुत स्वागत है आपका Z business पे सबसे पहले तो आपसे यही समझना चाहेंगे यह जो वित्तवर्ष अब जा रहा है, FI 24 काफी चुनौती पूर्ण साल रहा है पूरी इंडस्ट्री के लिए काफी चुनौती पूर्ण रहा है डिमांड वाइस देखें, प्राइसिंग पॉइंट से देखें अब सर यह ज़रा बताईए कि FI 25 नया वित्तवर्ष इंडस्ट्री के लिए कैसा दिख रहा है और यह जो स्थिती है यह आपको सामान्य होती भी कब तक दिख रहे है देखें जो पिछला वर्ष गया है यह ऐल नीनो इयर था अलीनो इयर के लिए अंदर जो है बारिश बड़ी इरेटिक रहती है जिसका खेती के उपर में डारेक्ट इंपेक्ट आता है लेकिन जो फोरकास्ट नेक्स येर के लिए आई है वो ला नीनो के लिए ला नीना की आई है तो ला नीना में नॉर्मल रेंफॉल या कुछ एक्सेस रेंफॉल होती है और जब रेंफॉल ज़ादा होती है तो डेफिनेटली खेती भी ज़ादा होती है और जो pesticides की demand है वो भी जादा होती है तो मैं समस्ता हूँ कि जो आने वाला साल है वो agri input companies के लिए काफी अच्छा रहेगा और demand काफी अच्छी रहेगी चलिए तो यहाँ पर मांग की स्थिती कुछ बहतर होती भी दिखाई दे रही है अच्छा सर यह जरा बताईए कि globally agri cam prices में किस तना का sense आपको मिल रहा है और अभी मौझूदा pricing trend कैसी है वाई वाई या quarter on quarter आधार पर देखें तो किस प्रकार का trend आपने catch किया है अभी तक demand कम थी और supply जादा थी और especially global demand जो America और Brazil जो की highest consuming countries है वहाँ की demand काफी कम की उसके कारण से prices जो है नीचे जा रहे थे किन्तु अब पिछले एक महिने से prices या तो stable है या कुछ molecules के अंदर में अभी आपवार trend भी काफी देखने को मिला है जैसे कि chloropylifos में 10% price increase हो गया है benco जब में 20% price increase हो गया है तो आप जो है price, जो है trend change हो रहा है तो अब trend में यहाँ पर कुछ बदलाब जरूर देखने को मिल रहा है अच्छा सर थोड़ा numbers पर focus करते हैं तीसरी ते माही में हमने देखा आपका जो gross margins है उसमें अच्छा खासा सुधार देखने को मिला है किस कारण से सर ये improvement आया है मेजर दो reason थे इसके पीछे एक तो product में बिस्ता जो high margin products से उनकी sales जादा हुई उसके कारण से gross margins बढ़ गए और दूसरा जो prices raw material के reduce हुए उतना price जो है for brand sales के अंदर में market के अंदर में pass on नहीं हुआ हुआ उतने prices जो है final products के कम नहीं हुए उसके कारण से gross margin improvement आई है सर प्राइमेरिली raw materials का कितना impact पड़ता है सर जोस तरह की price movement commodity market में दिखती है और कितने delay से या कब से reflect होता है ये market में demand and supply के ओपर में depend करता है कभी ही तो immediate impact आ जाता है जब peak season का टाइम होता है जब थोड़ा off season का time होता है तो उस समय prices का impact आने में एक से दो महिने का समय लग जाता है अचा सर आपकी जो तीसरी तिमाही वाली presentation थी उसमें आपने mention किया था that there is a significant gap in volume growth and value growth तो क्या trend है सर currently और ये Q4 के लिए volume और price growth को लेकर क्या sense बन रही है फर्ट क्वार्टर में भी similar trend रहेगा क्योंकि अभी तक prices जो है वो नीचे ही जा रहे थे reduction trend था तो उसके कारण से मैं समझता हूं कि जो थर्ड क्वार्टर में हमारी performance रही है उसी हिसाफ से करीब जो value wise growth है वो single digit रहेगी और volume wise growth जो है near double digit जो है वो higher single digit और near to double digit growth हो पाएगी अज़ा सर इसकी बारे में डीटेल्स और कैसे मौके दिखाई दे रहे हैं किमी टेक जो है वो इस पेइन की कंपनी है जिसके साथ हमने letter of indent sign किया है यह बाइलोजिकल्स के अंदर में है और बाइलोजिकल्स प्रोडेक्स का जो है वो volume काफी बढ़ता जा रहा है globally जो है वो chemical pesticides की जगह है bio pesticides का usage बढ़ लाया है क्योंकि इसके अंदर में residue level काफी काम होते है तो it will be too early क्योंकि अभी सिरफ letter of indentity sign हुआ है एक बार agreement sign हो जाता है तो इसके अंदर में opportunities बहुत है मतलब हम इंदिया के अंदर में joint venture भी कर सकते है या धानुका manufacturing करके globally जो है वो किमी टेक को supply कर सकती है तो वो सारे options अभी work out हो रहे है sooner we will inform the market about the developments value wise sir यह कितना बड़ा हो सकता है मतलब if you go ahead with it revenues पे कैसा impact यहाँ पर दिखेगा फिर sir इसके बाद दिखें यह slow process है जैसा कि अगर आप देखें तो ayurvedic treatment है homeopathic है allopathic है लेकिन maximum लोग allopathic treatment को ही अपनाते हैं इसी तरह से chemical pesticide usage को replace नहीं किया जा सकता biologicals या organic खेती के साथ में लेकिन definitely gradually जो लोग ज़्यादा दाम खर्ज कर सकते हैं अपनी requirements के लिए उनके लिए यह ज़्यादा फाइदमन साबित होगा और आने वाले समय में मैं समझता हूँ कि लगबग 100 करोर का volume हम जो है biologicals से आने वाले time में 3-4 साल के अंदर में कर पाएंगे अगर आप हमें बता सके company कुछ agri startups में निवेश कर रही है क्या कारण है सर यह निवेश से क्या आप expect कर रहे हैं और क्या कोई नए बिजनेस एरियास को एक्स्प्लॉर कर रहे हैं दिखे धानुका ने एक drone company में 30 करोर रुपे की इंवेस्पेंट की थी क्योंकि आने वाला भविश्य जो है वो drone technology का है जो spray technology है वो drone के माध्यम से होगी चाइना के अंदर में maximum spray drone के माध्यम से होता है क्योंकि drone से spray करने के काफी ज़्यादा advantages है एक तो हम पानी की बहुत बचत कर सकते हैं 200 लीटर पानी एक एकर में यूज होता है उसकी बजाए दस मीटर पानी से पूरे एकर में इस्प्रे हो जाता है drone के माध्यम से तो इस तरह से पानी की बचत बहुत बचत होती है evenly spray होता है और labor cost कम होती है और इसके अतरिक जो human health है labor की health है वो जब काफी जादा impact होती है तो कि वो exposed होता है जब वो spray करता है pesticide के लेकिन drone के माध्यम से spray होने से वो exposure खतम हो जाता है तो इस तरह से drone में हवीश्य है उसको देखते हुए हमने investment की है company class में extra funds available है तो उसके लिए company कुछ-कुछ start-ups के अंदर में investment कर रही है और एक जी सर प्लीज continue इसके अतिरिक्त हमने एक दूसरी company के अंदर में भी किसान connect के नाम से एक company है जिसमें 10 करोड रूपे का investment किया है जो की farm to fork मैं तो direct किसानों से सबजिया और फल लेके direct consumer तक पहुचाते हैं तो ये भी भविश्य के अंदर में मैं समस्ताओं की काफी जादा increase होने वाला segment है तो इसलिए इसके अंदर में भी हमने 10 करोड रूपे की investment की है तो ये छोटी-छोटी investments जो है हम trial basis के उपर में start-ups में करते रहते हैं company का excess funds जो है उसको deploy करने के लिए अजय सर आपके दहेज plant जो है उसके उत्पादन क्योंकि अब शुरू हो चुका है तो किस तरह का IMA contribution रहा है तीसरी तिमाही में सर वो जानना चाहेंगे आप से जैसा भी आपने बात की तो दहेज को हमें as a start-up ही लेना पड़ेगा क्योंकि पिसले वर्ष price trend reduction का था इसके कारण से demand काफी कम थी तो इसलिए हमने जो production था वो कुछ समय के लिए स्थगित भी कर दिया था बीच में क्योंकि inventory company के पास में खटी हो गई थी लेकिन मैं समझता हूँ कि जैसे-जैसे हमारे export registration आएंगे तो export की opportunity काफी बढ़ जाएगी क्योंकि इंडिया से export काफी जादा हो रहा है जो by family technical हम बना रहे हैं लगबख 5000 metric trend का इंडिया से export होता है और अभी क्योंकि हमारा registration नहीं है इसलिए हम export नहीं कर पा रहे हैं जैसे हमारे export registration आएंगे तो हम export के अंदर में काफी तेजी से आगे बढ़ेगे अभी सिरफ हम domestic market में supply कर पा रहे हैं और demand क्योंकि कम थी लेकिन अब season start होने जा रहा है तो मैं समझता हूँ कि आने वाले वर्ष के अंदर में प्लान और किस प्रकार का growth outlook है उस पर रॉशनी डालने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद इसी के साथ शो को हम यही राप अप करते हैं लेकिन बने रहेगा जी बुजनिस के साथ प्रेके उस पार भी खब्रोकर से सिला जारी रहे हैं